नमस्ते दोस्तों वैसे तो देवी देवताओं और मंदिरों से जुड़े कई चमतकारों के बारे में आपने सुना होगा लेकिन कडिया घाट माता मंदिर नामक एक एकसा मंदिर भी है जहां पानी से दिया जलाया जाता है ये कोई कहानी नहीं बल की हकीकत है जी हाँ ये हकीकत है मद्दे परदेश के साजापूर में इस्तीत काले सिंद नदी के टट पर बना हुआ ये मंदिर जिस मंदिर में जलने वाला दिया जिसकी जोती पानी के दुआरा ही जलाई जाती है इस मंदिर में दिये में घी या तेल इस्तमाल नहीं किया जाता बलकी पानी डालकर भगवान के सामने दिया जला दिया जाता है मद्दे परदेश के इस मंदिर को गाडिया गाट माता के मंदिर के नाम से जाना जाता है इस मंदिर में जलने वाली जोती पिछले आठ सालों से पानी के माध्यम से निरंतर जल रही है और जैसे ही दिये में पानी खतम होने लगता है मंदिर का पुजारी काली सिंधी नदी का पानी दीपक में डाल देता है दीए में पानी डालते ही वो काला चिपचिपा तरल पधार्थ बन जाता है और दीपक जल उड़ता है इस मंदिर में होने वाले इस चमतकार को देखने के लिए कई लोग आते हैं और अपना सर सर्दा भाव से ही जुखाते हैं मंदिर के पुजारी के अनुसाद इस मंदिर में बहुत समय पहले तेल का दीपक जला करता था लेकिन मंदिर के पुजारी को माता ने सपने में पानी से दिया जलाने को कहा तब से इस मंदिर में दिये को पानी से जलाया जाता है दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसे सेर और लाइक जरूर कीजेगा और कमेंट बॉक्स में इसके बारे में लिखकर लोगों को भी जरूर बताईएगा एसी और जानकरी पाने के लिए हमारी चैनल पर बने रही है